Hello everyone, welcome back to my channel Mummybabycare. तो आज बात Karenge Ham normal delivery me kitne taanke aate hain और इन्हें ठीक होने में कितना समय लगता है। यह बहुत कॉमन सवाल होता है हर महिला का। तो normal delivery के बाद वजाइना में टाँके लगते हैं और डिलीवरी के बाद इन टाँकों की सही देखभाल करना बहुत ज़रूरी होता है ताकि इन्फेक्शन से बचा जा सके। सिजेरियन डिलीवरी में तो टाँके लगते ही हैं, लेकिन normal delivery में भी टाँके लगते हैं। normal delivery के दौरान वजाइना की दीवार हल्की सी टियर हो जाती है और इस टियरिंग को बढ़ने से रोकने के लिए, इन्फेक्शन को दूर करने के लिए टाँके लगाए जाते हैं। आमतौर पर शुरुआत में टाँकों में दर्द होता है और उठने, बैठने, चलने में दिक्कत होती है। टाँकों की भरने की प्रक्रिया में खुजली होना आम बात है। normal delivery के बाद योनि में दर्द और सूजन आती है, इसलिए टाँकों को ठीक और योनि को रिकवर करने के लिए कुछ बातों का ध्यान रखना बेहद ज़रूरी होता है। normal delivery के बाद टाँकों को भरने से में कम समय लगता है अगर उसकी अच्छी देखभाल की जाए। Vaginal delivery के बाद छोटा टाँका लगा है तो इसे ठीक होने में दो से तीन हफ्तों का समय लगता है और अगर सीरियस टेयरिंग में गहरे टाँके लगे हैं तो इसे पूरी तरीके से ठीक होने में छः से आठ हफ्ते लग जाते हैं। इस दौरान महिला को एक महीने तक दर्द बना रहता है और महिला को अपने प्राइवेट पार्ट की साफ़ सफाई ज़रूर रखनी चाहिए ताकि इन्फेक्शन ना हो और महिला जल्दी से रिकवर हो जाए। इस समय महिला को कुछ बातों का ध्यान रखना बेहद ज़रूरी होता है जिनसे टाँके जल्दी से ठीक हो जाएं। डिलीवरी के बाद डॉक्टर ने जो एंटीबायोटिक दवाई दी है उसका पूरा कोर्स करना चाहिए और दवाई समय पर लेना चाहिए। टाँकों को साफ रखें, रोज़ाना नहाएं, नियमित तौर पर सैनिटरी पैड बदलें, योनि व उसके आसपास की जगह साफ करने से पहले और बाद में हाथ धोएं। कब्ज से बचने के लिए पर्याप्त मात्रा में पानी पिए। कब्ज होने पर मल त्याग करते समय टाँकों पर जोर पड़ सकता है। पेरिनियम एरिया में ठंडी या गर्म सिकाई करें। गर्म पानी के टब में एंटीसेप्टिक मिलाकर उसमें पाँच दस मिनट बैठें ताकि आपके दर्द और टाँकों में राहत मिल सके। और डॉक्टर के पास चेकअप के लिए ज़रूर जाएं। अपना और अपने बेबी का ध्यान रखें। मिलते हैं अनदर video में, तब तक के लिए bye bye and take care.